ऋषि प्रसाद की सेवा क्यों करनी चाहिए? कोई आपको बोले क्या जरूरत है करने की, अपना काम कम है क्या हमारे पास, टाइम ही नहीं मिलता, तो फिर ये हम क्यों करें? तो देखो, पर सेवा से स्वाधीनता का सामर्थ्य प्राप्त होता है। व्यक्ति जीवन काल में स्वाधीन नहीं हो पाया और पराधीन होकर मरा तो ये कितना बड़ा दुर्भाग्य है। तो सेवा से स्वाधीनता की शक्ति आती है। ऐसा व्यक्ति राग रहित हो पाता है, पहले का राग उसका छूटता है और दूसरा राग उत्पन्न नहीं होता। पर यह ध्यान रखें कि कभी भी किसी से परिचय हो ना, उसकी आकृति हमारे दिल दिमाग में न बने, आईने की तरह हो। निज मन मुकुर सुधारी, ये जो हनुमान चालीसा की शुरुआत में आता है, श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुर सुधारी। मन को आईना कहा और आईने को भी साफ करने की बात कही। क्यों कहा कि आईना किसी के आकार को पकड़ता नहीं है, चेहरा कोई देखे फिर आटे तो गया। तो ऐसा हो। मोबाइल में जैसे सुविधा होती ना, किसी का फोटो खींचो डिलीट भी कर सकते हो। वो नेगेटिव पहले होती थी, उसमें डिलीट नहीं हो सकता था। पहले जो कैमरे की रील होती थी ना, तो उसमें डिलीट नहीं हो सकता। मोबाइल में फोटो खींचो डिलीट भी कर सकते हो। तो कम से कम आईना नहीं तो ये मोबाइल सिस्टम तो डिलीट तो कर दो। मैसेज डिलीट कर देते हैं, ऐसे किसी की बात दिमाग में से डिलीट कर दो। तो फ़ोन में तो डिलीट का होता है कि ये दबाओ डिलीट हो गया। ऐसे ही गुरु मंत्र का जप करो, ओम चल डिलीट, हरि ओम डिलीट हो गया, चल भाई जा तू यहां से बाहर, मेरे अंदर मत रह तू। निज मन मुकुर सुधारी, यही है मन मुकुर सुधारी। मुकुर मतलब आईना, निज मन मुकुर सुधारी। बरनउँ रघुवर विमल जस जो दायक फलचारी। तो सेवा से, ऋषि प्रसाद की ये सेवा, इससे स्वाधीन होने की शक्ति प्राप्त होगी।
लोग क्या करते हैं, कई बार दूसरों की चर्चा भी करते रहते हैं, वो भी बेकार है। दूसरा व्यक्ति खराब है या नहीं ये बाद की बात है, परंतु वो खराब है इससे वृत्ति तो खराब हो गई। घाटा किसको हुआ? उसको जिसकी चर्चा कर रहे थे या चर्चा करने वाले को। इसलिए कोई आपके आगे पर चर्चा करे ना, बोले दूसरी बात कर, मेरे पास ज़्यादा वो मेमोरी नहीं है इतनी, अंदर है गुरु का ज्ञान ज़्यादा, इसमें अब अंदर नहीं भर सकूंगा मैं, दूसरी बात कर। घाटे का काम नहीं करना। ईश्वर के लिए, गुरु के लिए जो कुछ करेगा, देखो ईश्वर और गुरु चाहते हैं सबका भला हो। गुरुदेव सत्संग क्यों देते हैं? सबकी भलाई के लिए। ऋषि प्रसाद पत्रिका क्यों शुरू कराई? सबकी भलाई के लिए, मानव मात्र की भलाई के लिए। चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, ईसाई हो, सिख हो, पारसी हो, यहूदी, कोई भी हो, सबकी भलाई के लिए किया। तो जो ऋषि प्रसाद की सेवा करेगा, क्यों करेगा? कि सबकी भलाई हो। तो ईश्वर और गुरु भी सबकी भलाई चाहते हैं, सेवा करने वाला भी सबकी भलाई चाहेगा, भलाई के भाव से करेगा, तो ईश्वर की शक्ति के साथ उसकी एकता हो जाएगी। और बाकी के टाइम मौन रखकर जप ध्यान करेगा, अपना अर्थ उपार्जन के लिए जो काम करना है किया, सेवा के टाइम सेवा। जैसे घरों में लोग होते हैं तो एक, एक विभाग किया होता है समय का कि ये टाइम सोने का, भाई रात को ग्यारह बज गए चलो सो जाओ। कोई दस बजे भी सो जाते होंगे, भाई ये टाइम सोने का है, पाँच बजे तक, साढ़े चार बजे तक जितनी सोते हो ये नींद का टाइम है। पाँच बज गए चलो उठो, अपना नित्य कर्म स्नान आदि का करो, ये टाइम नियम का है, ये टाइम दुकान धंधे पर जाने का है। बहनें तो भाई ये टाइम घर के काम का है। ऐसे ही कुछ टाइम सप्ताह में, भाई ये टाइम तो हर सप्ताह में सेवा का ही है बस। जैसे रोज अमुक टाइम पाँच घंटे छः घंटे सोने का है, ये टाइम खाने का है, ये टाइम सप्ताह में सेवा का है, क्योंकि सेवा से स्वाधीन होने की शक्ति प्राप्त होगी। स्वकर्मणा तमभ्यर्चम सिद्धिम विन्दति मानवा। जो सेवा करते हैं वो ये भी ध्यान में रखें कि ये सेवा तो और भी कोई कर सकता था, मैं नहीं करता तो और कोई करता, पर मेरा अहोभाग्य कि मुझे सेवा करने की इच्छा हो गई। जिस सेवा से स्वाधीन होने की शक्ति प्राप्त हो वो सेवा मुझे मिल गई।